सम्मानित शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। mk education channel में आपका स्वागत है। आइए साथियों, गुना भास्कर न्यूज़ की हम एक महत्वपूर्ण न्यूज़ का अवलोकन करते हैं जो 30 मई 2022 की स्थिति में यह न्यूज़ जारी हुई है। cm_rise विद्यालय से संबंधित यह महत्वपूर्ण न्यूज़ है। cm_rise ज़्यादा नंबर वाले शिक्षकों को उनके चुने स्कूल नहीं मिले, मैरिट में नीचे वालों को अच्छी पोस्टिंग। आइए पूरी खबर को विस्तार से समझते हैं। गुना स्कूल शिक्षा विभाग ने अंततः cm_rise scheme के तहत पहले चरण के स्कूलों के लिए शिक्षकों का चयन कर लिया है। विभाग ने शनिवार रात इस बारे में आदेश जारी कर दिए। आदेश के साथ शिक्षकों की वह सूची भी जारी की गई है जिसमें उनके स्कूलों की पोस्टिंग का जिक्र किया गया है। परीक्षा से पहले कहा गया था कि चयनित होने वाले शिक्षकों को मेरिट के आधार पर उनके स्कूलों में पोस्टिंग मिलेगी जो उन्होंने चुने हैं। अब इसका ठीक उल्टा हो रहा है। ज़्यादा नंबर वाले ज़्यादा नंबर वाले शिक्षकों को उनकी चॉइस वाले स्कूलों की जगह दूर दराज के गाँव में पहुँचाया दिया गया है। वहीं कम नंबर वाले शिक्षकों को मॉडल स्कूल जैसी अहम संस्थाओं में पोस्टिंग दे दी गई है। शिक्षकों के चयन की कवायद पिछले एक साल से चल रही थी। इन स्कूलों के लिए तय मापदंड के तहत शिक्षकों की परीक्षा ली गई थी। परीक्षा के नतीजे के आधार पर शिक्षकों का चयन किया गया है। शिक्षकों को आवेदन भरते समय स्कूल की चॉइस फिलिंग करने को कहा गया था। उन्होंने प्राथमिकता के आधार पर स्कूल का चयन करना था। मेरिट के आधार पर उन्हें उन स्कूलों में पोस्टिंग मिलनी थी, लेकिन हुआ नहीं। सोशल मीडिया में आपत्ति उठाने वाले भोपाल के दो शिक्षकों को कथित तौर पर सस्पेंड कर दिया गया है। इस तरह टूटे नियम। टॉप टेन में आने वाले एक शिक्षक ने चॉइस फिलिंग में गुना का मॉडल स्कूल चुना था। उनकी पोस्टिंग प्राथमिकता के आधार पर वहीं होनी थी, पर ऐसा नहीं करने पर करके उन्हें ऐसे स्कूल में भेज दिया गया है जो उन उन्होंने चुन पहले चुना ही नहीं था। वही मॉडल स्कूल में उन शिक्षकों को यथावत रखा गया है जिनका मेरिट में चालीसवां स्थान था, चालीस अंक। इसी प्रकार देखेंगे, इसी तरह टॉप टेन में आए एक शिक्षक को शहर के प्रतिष्ठित स्कूल से हटाकर फतेहगढ़ के स्कूल में पोस्टिंग दे दी गई है, जबकि उन्होंने चॉइस फिलिंग में वह स्कूल चुना ही नहीं था। तीसरा बिंदु है, एक शिक्षक का मेरिट में सोलह सौ से ऊपर स्थान था। उक्त शिक्षक को मॉडल स्कूल जैसी अहम संस्था में पोस्टिंग दे दी गई, जबकि इन स्कूलों के शैक्षणिक स्तर को सुधारने के लिए cm_rise जैसे प्रोग्राम लाया गया। कोशिश यही थी कि अच्छी रैंक वाले शिक्षकों को इन स्कूल में पदस्थ किया जाए।
आगे कह रहा है साथियों, दो बड़ी गड़बड़ियाँ सामने आई। cm_rise school में उन शिक्षकों की नियुक्ति होनी थी जिन्होंने इसके पहले परीक्षा दी है, इसके लिए परीक्षा दी है। इसके बावजूद कई स्कूल में ऐसे शिक्षक पदस्थ कर दिए गए जिन्होंने यह परीक्षा ही नहीं दी थी। पात्रता परीक्षा पास करने वाले कई शिक्षक ऐसे स्कूल में पदस्थ किए गए हैं। cm_rise school में प्रतिनियुक्ति के आधार पर पद भरे जाने थे। इसके बावजूद कई शिक्षकों के प्रशासनिक तबादले करके पद भर दिए गए, जबकि आवेदन के समय इस तरह की कोई बात नहीं थी। कई शिक्षकों का कहना है कि इस पूरी प्रक्रिया को अदालत में चुनौती दी जाए। साथियों, इसमें आगे और भी एक महत्वपूर्ण अपडेट देखते हैं। ये भी cm_rise विद्यालय से संबंधित ही है। आप देख सकते हैं cm_rise school का स्टाफ, शिक्षकों की संख्या 13,814, प्राचार्यों की संख्या 82 और उप प्राचार्यों की संख्या 395। तो इस न्यूज़ के आधार पे तो इतने शिक्षकों की नियुक्ति नहीं हुई है। देखना है कि शिक्षकों के जो पोस्टिंग आर्डर हैं क्या वे और निकलेंगे। तो ये था एक लेटेस्ट अपडेट cm_rise विद्यालयों से संबंधित। किसी भी प्रकार के अपडेट पाने के लिए mk education channel पर बने रहिए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।